नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है यूट्यूब चैनल मंडी भाव राज में। मैं दिनेश चंद पाटीदार और दोस्तों, सोयाबीन में भारी तेजी से हाजिरी सरसों तेल उछला है और विदेश की नरमी बेअसर राजस्थान सहित सभी उत्पादक क्षेत्रों में सरसों और तेल के भाव में आ कल जोरदार तेजी का दौर शाम तक चला दोस्तों। तो काफ़ी तेज़ी देखने को मिली है दोस्तों हर माल में और सरसों के भाव में ढाई सौ रुपये प्रति क्विंटल का जोरदार इजाफा देखने को मिला है। घरेलू बाज़ारों में सोयाबीन और ऑयल कॉम्प्लेक्स की तेज़ी के साथ मजबूत मांग का समर्थन रहा है और विदेशी बाज़ारों में ऑयल कॉम्प्लेक्स गिरावट के रूप में है। तो दोस्तों, जयपुर में बयालीस फीसदी कंडीशन सरसों छः हज़ार पाँच सौ से छः हज़ार पाँच सौ पाँच रुपये प्रति क्विंटल बिका है कल और इसके साथ ही भाव बढ़कर छः हज़ार छः सौ से लगा करके छः हज़ार छः सौ पाँच रुपये प्रति क्विंटल तक पहुंच गए हैं। तो पिछले कुछ सप्ताह में सरसों के भाव में छः हज़ार तीन सौ पचास से छः हज़ार तीन सौ पचपन रुपये प्रति क्विंटल पर बंद हुए थे, लेकिन मंडियों में सरसों की आवक छः पॉइंट पिचहत्तर लाख बोरी रही, यानी प्रति बोरी अस्सी किलो के हिसाब से छः पॉइंट पिचहत्तर लाख बोरी आवक पूरे भारत के अंदर देखने को मिली है। और आवक घट कर कर अब वर्तमान समय में जो कल की रिपोर्ट है दोस्तों, छः पॉइंट पच्चीस लाख बोरी रह गई, यानी कि पचास जो लाख बोरी हैं वो आवक सरसों की कम होने लगी है। तो सरसों की आवक में लगातार गिरावट देखने को मिल रही है और सरसों तेल में जो चौंतीस रुपये प्रति दस किलो की तेज़ी देखने को मिली है। इसके साथ ही भाव बढ़ने से कुल बढ़ोतरी चौंसठ रुपये प्रति दस किलो की हो गई। तो खली में बीस रुपये प्रति क्विंटल की तेज़ी भी देखने को मिली है। कांडला पोर्ट पर अप्रैल डिलीवरी कोट पॉम तेल जो ग्यारह सौ साठ डॉलर प्रति टन पर बिक रहा है। बीते हफ्ते भाव इसी स्तर पर थे, लेकिन भाव गिरकर 1145 डॉलर पर आ गए हैं। तो सोया तेल डिगम अप्रैल बारह सौ सत्तावन डॉलर से घट कर के बारह सौ सत्ताईस डॉलर रह गया है और गिरावट आने से भाव 1221 डॉलर प्रति टन रह गए हैं। पोर्ट पर भारतीय मुद्रा में क्रूड पॉम तेल आयल ग्यारह सौ उनासी रुपये प्रति दस किलो के पूर्व स्तर पर थे, लेकिन यह घटकर ग्यारह सौ उनहत्तर रुपये रह गए हैं। विपरीत पिछले स्तर तेरह सौ दस रुपये बिक रहा था सोया तेल डिगम और तेरह सौ बीस रुपये प्रति दस किलो पर पहुंच गया है। तो उधर एन सी डी एक्स में सरसों ही नहीं सोयाबीन में भी जोरदार तेजी रही है। सरसों वायदा चार फीसदी और सोयाबीन वायदा छः फीसदी तक की तेजी देखने को मिली है। इसके प्रभाव में सोया तेल रिफाइंड वायदा भी सुबह की नरमी उभर कर तेज हो गया। और जानकारों का कहना है कि दोस्तों यह असामान्य है कि सोयाबीन वायदा सरसों वायदा से ऊपर चल रहा है। वायदा में सोयाबीन छः हज़ार पाँच सौ रुपये के आसपास बिकी, जबकि सरसों के कॉन्ट्रैक्ट कुछ नीचे सेटल हुए हैं। तो सूत्रों के अनुसार जिन निर्यातकों ने ऊंचे भाव पर सोयाबीन निर्यात के सौदे कर रखे हैं, वे सोयाबीन की खरीद कर रहे हैं और आगे और तेजी की उम्मीद में बिकवाली बहुत कम है। तो हाजारी हाजिर बाजार में स्टॉकिस्ट, प्रोसेसर्स और मिलर्स की लगातार खरीद बनी हुई है और बाजार सूत्रों के अनुसार आवक का पीक समाप्त होने के बाद भारी तेजी की उम्मीद में स्टॉकिस्ट, मिलर्स और प्रोसेसर्स ऊंचे भाव पर भी स्टॉक जुटाने में सक्रिय हैं। तो आवक में गिरावट आने से भी तेजी को बल मिलने की काफ़ी संभावनाएं दिख रही हैं। दोस्तों सरसों तेल की बात करें तो जयपुर में तेरह सौ अट्ठाईस से तेरह सौ उनतीस रुपये और अन्य मंडियों में तेरह सौ अट्ठारह से तेरह सौ उन्नीस रुपये प्रति किलोग्राम पर कारोबार हो रहा है। लेकिन दोस्तों अन्य जो बात करें पिछले हफ्ते भाव जो रहे हैं वो भी कमज़ोर थे, लेकिन अभी इसमें सरसों तेल में भी तेज़ी देखने को मिली है। इसके साथ ही पूरे देश में जो सरसों की आवक की बात करें तो छः पॉइंट पच्चीस लाख बोरी आंकी जा रही हैं और आवक राजस्थान में चार लाख बोरी, मध्य प्रदेश में बीस हज़ार, उत्तर प्रदेश में नब्बे हज़ार, हिमाचल प्रदेश में पैंसठ हज़ार, गुजरात में तीस हज़ार और अन्य में तीस हज़ार बोरी की आवक। तो टोटल मिलाकर के छः पॉइंट पच्चीस लाख बोरी सरसों की अभी आवक देखने को मिली है। एन सी डी एक्स में सरसों अप्रैल वायदा दो सौ इकसठ रुपये की तेज़ी के साथ छः हज़ार चार सौ तिरसठ रुपये प्रति क्विंटल पर दर्ज किया गया है। तो मई वायदा दो सौ बहत्तर रुपये की बढ़त के साथ छः हज़ार चार सौ सतहत्तर रुपये पर हो गया है, जबकि जून वायदा दो सौ सत्तासी रुपये की तेज़ी के साथ छः हज़ार पाँच सौ बीस रुपये रहा है। तो जुलाई वायदा दो सौ सत्तासी रुपये बढ़कर छः हज़ार पाँच सौ अड़सठ और अगस्त वायदा दो सौ सैंतालीस रुपये बढ़कर छः हज़ार छः सौ इकहत्तर रुपये प्रति क्विंटल पर हो गया है। तो दोस्तों जो सोयाबीन है उसमें भी भारी तेज़ी देखने को मिलेगी, क्योंकि सोयाबीन की भी आवकें अब धीरे धीरे घटने लगी हैं और मंडियों में काफ़ी आवकें घटने लगी हैं, जिसके कारण सोयाबीन के भाव और भी तेज़ हो सकते हैं। तो इसके साथ ही सरसों की बात करें दोस्तों तो सरसों के भाव में भी ज़बरदस्त तेज़ी देखने को मिली है, क्योंकि वायदा जो सौदे हुए हैं वो अच्छे सौदे हुए हैं। तो साढ़े छः हज़ार तक सोयाबीन ऊपर में बिक सकता है और जो वायदे सौदे हुए हैं छः हज़ार छः सौ इकहत्तर रुपये तक के हो चुके हैं, यानी कि छः हज़ार छः सौ इकहत्तर रुपये सोयाबीन सरसों के भाव पहुंचने वाले हैं। तो सोयाबीन और सरसों में बम्पर तेज़ी का दौर जारी है दोस्तों। और जो स्टॉकिट हैं या मिल्स वाले हैं, ये सभी अभी भी सक्रिय हैं और उच्च दामों पर भी स्टॉक करने के लिए तैयार हैं, क्योंकि इन सभी को पता है कि इनमें फिर भी मुनाफा है। इस भाव में भी अपन इसको खरीदेंगे तो इसमें और भी तेज़ी आने की उम्मीद है, जिससे कि स्टॉकिट प्रोसेसर्स और मिलर्स की लगातार खरीद बनी हुई है और ज़ोरदार तेज़ी की संभावनाएँ दिख रही हैं दोस्तों। तो ये थी दोस्तों सरसों और सोयाबीन की पूरी रिपोर्ट, जिसमें लगातार तेज़ी बन रही है। आपको मंडियों में भी आवकें कम दिखने को मिलने लगी हैं और सोयाबीन के भाव आठ हज़ार से ऊपर जाने की संभावनाएँ लग रही हैं। सरसों के भाव सात हज़ार तक पहुंचने की संभावनाएँ लग रही हैं। तो काफ़ी डिमांड अच्छी, विदेशों में भी सोयाबीन का उत्पादन बहुत कम हुआ है, विदेशों में भी काफ़ी अच्छी सोयाबीन की डिमांड है, सरसों की भी डिमांड है और सरसों और सोयाबीन तेल की मांग भी काफ़ी बढ़ रही है, जिसके कारण आने वाले दिनों में आपको विभिन्न मंडियों में आवकें भी कम देखने को मिलेगी। सरसों के भाव में लगातार वृद्धि के कारण किसान भाइयों ने अपना माल है वो रोक लिया है और काफ़ी कम मात्रा में पिछले जो अनुमान के अनुसार आवकें हो रही थी उसमें काफ़ी कम पचास हज़ार बोरी आवकों की कल कम देखने को मिली है, जो कि पिछले पखवाड़े ज़्यादा आवकें थी, जिसके मुकाबले कल पचास हज़ार बोरी कम सरसों की आवकें देखने को मिली है। तो सरसों सबसे ज़्यादा उत्पादन राजस्थान में होता है दोस्तों, तो राजस्थान के में भी आवकें काफ़ी कम सरसों की देखने को मिली है। तो दोस्तों अगर आप स्टॉक करना चाहते हैं या तो सोयाबीन और सरसों में अभी भी स्टॉक कर सकते हैं। आने वाले दिनों में आपको इनमें भी और भी मुनाफे की गुंजाइश दिख रही है। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद।